हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका InterviewClasses में। बात करेंगे अपने हिंदी के पेपर के बारे में। Class 9th का है, हिंदी का पेपर है, ये हो चुका है पेपर और ऐसा ही पेपर आने की उम्मीद है आपके जिस ज़िले के भी आप निवासी हैं, क्योंकि कई ज़िलों में पेपर हो चुके हैं, उन सभी के पेपर का सोल्यूशन अपलोडेड है, ठीक है, आप वो देख सकते हैं। उनसे आपको ये हिंट मिल जाएगा कि आपका पेपर किस प्रकार से आएगा। और हिंदी के किताबों के जो क्वेश्चन है ना, वो तो हूबहू रिपीट हो रहे हैं। कहने का मतलब इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो सभी पेपर में लगभग सेम आ रहे हैं, ठीक है ना। तो चलिए इसका कंप्लीट सोल्यूशन देखते हैं कि किस प्रकार आप प्रश्नों के उत्तर देंगे और कैसे कैसे प्रश्न मिल रहे हैं आपके लिए। जो पर्यायवाची शब्द हो गए, सम श्रुति भिन्नार्थक शब्द हो गए, विलोम शब्द हो गए, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उन सभी का वीडियो अपलोडेड है। पत्र लेखन कैसे करेंगे, महत्वपूर्ण निबंध कौन से होंगे, वो सभी आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां जाकर आप देख सकते हैं। आपको सभी जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उन पे वीडियो मिल जाएगा। और जो बाकी आपके जो भी सब्जेक्ट बचे हों, चाहे english हो, मैथ्स हो, हिंदी हो, संस्कृत हो या साइंस हो, इन सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और सभी के पेपर जिन जिलों में हो चुके हैं उन सभी पेपर के सोल्यूशन है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहां जाकर आप सारी प्लेलिस्ट में सभी सब्जेक्ट के पेपर देख सकते हैं, ठीक है ना, जो आपकी बहुत हेल्प करेंगे एग्जाम में। चलिए देखते हैं अपने हिंदी का सोल्यूशन किस प्रकार से। पहले आपको एक पैसेज दे रखा है, ठीक है ना, पाँच नंबर का आता है पहले पैसेज, ठीक है, जो गद्यांश होता है इनमें पढ़कर इसके प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं आपको, ठीक है ना। तो पैसेज आराम से पढ़ लीजिएगा, फिर इसके आपको उत्तर देने हैं, ठीक है। हम, मैंने ये पैसेज पढ़ लिया है, इसके आंसर की बात करेंगे अभी, ठीक है ना। ये पैसेज है, वीडियो को पॉज करके आप पढ़ लीजिएगा, फिर प्रैक्टिस करिएगा, क्योंकि पैसेज आप देखिए english के जो पेपर हमने पहले अपलोड किए थे वैसे के वैसे ओरिजिनल पेपर जो आए उनमें भी छपे हुए थे, और फिर पेपर जितने भी हो रहे हैं सब में रिपीटेड रिपीटेड पैसेज आ रहे हैं, ठीक है ना। तो पैसेज सेम भी आ सकता है, इसका भी कोई भरोसा नहीं है, ठीक है ना। तो अच्छे से हर चीज़ को अपने मजबूत रखें, हर पक्ष अपना मजबूत रखें, ठीक है ना। देखिए इस गद्यांश का उचित शीर्षांक, तो इसको अगर पैसेज को पढ़ोगे ना तो उचित शीर्षांक ये मिलेगा कि साहस और ज़िंदगी के बारे में बात हो रही है कि साहसी आदमी कैसा होता है, उसके बारे में पूरी बात है। तो अपने गद्यांश का शीर्षांक क्या हो जाएगा, साहसी मनुष्य, ठीक है। अगला देखिए, आ, सबसे बड़ी ज़िंदगी होती है, किसकी होती है, तो बड़ी ज़िंदगी होती है अपने दरियादिली की, साहस की, हास्य की, उदार की, तो साहस की होती है, ठीक है ना। ऑप्शन ब इसमें करेक्ट कर देंगे। अगला देखिए, दुनिया की असली ताकत होती है किसमें होती है, तो एक साहसी व्यक्ति में होती है, ठीक है ना। झुंड में नहीं चलता, कौन नहीं चलता, तो सिंह नहीं चलता। इस सब, इस सवाल का जवाब देने के लिए तो आपको पैसेज पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं थी, ठीक है, इन सवालों में, ऊपर वालों में, ठीक है। क्रांति करने वाले लोग होते हैं, इसमें भी कोई ज़रूरी नहीं है कौन होते हैं, साहसी लोग ही क्रांति कर पाते हैं। हालांकि पैसेज नहीं पढ़ोगे तो वीर योद्धा ये भी ऑप्शन दिमाग में आ सकते हैं, लेकिन इसमें सही ऑप्शन होगा अपना साहसी। फिर अगला एक और पैसेज दे रखा हमें, ठीक है, इस समाधि में छिपी हुई है एक राख की ढेरी, जलकर जिसने स्वतंत्रता की दिव्य आरती फेरी, ठीक है ना। इसको अच्छे से पढ़िएगा, बहुत ही शानदार पोएम है, ठीक है ना, झांसी की महारानी लक्ष्मीबाई के बारे में। तो इसके अनुसार हम देखते हैं क्या बोला गया अपने इसमें।
प्रश्न किस प्रकार के हैं कि प्रस्तुत काव्यांश में उचित शीर्षांक, तो क्योंकि रानी लक्ष्मीबाई की समाधि के बारे में, ठीक है ना, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, स करेक्ट हो जाएगा। रानी की समाधि किसका प्रतीक है, किसकी प्रतीक है, तो वो है स्वतंत्रता की प्रतीक है, ठीक है ना। अगला देखिए, वीरों का मान कहाँ बढ़ता है, तो वीरों का मान युद्ध में बलिदान होने पर बढ़ता है, ठीक है ना, तो ऑप्शन द करेक्ट होगा इसमें। अगला प्रश्न देखते हैं, समाधि में किसकी राख की ढेरी छिपी हुई है, तो ये है लक्ष्मीबाई की। किसकी है, लक्ष्मीबाई की। अगला देखते हैं क्वेश्चन कि लक्ष्मीबाई को एक और अन्य नाम से भी जाना जाता है। देखिए ये सारे नाम लक्ष्मीबाई के ही हैं, ठीक है ना, तो मर्दानी अपने इस पोइम में आया, नहीं तो उपरोक्त सभी, ये सारे नाम इन्हीं के हैं, ठीक है ना। अगला देखते हैं क्वेश्चन, कमल का पर्यायवाची नहीं है, तो पर्यायवाची शब्द पढ़ेंगे ना तो वहाँ पे एक शानदार ट्रिक बती, बताई हुई है। क्या चीज़, कि ज मतलब होता है जन्म लेने वाला, ठीक है, और द मतलब होता है देने वाला, और धी मतलब होता है धारण करने वाला। तीनों को याद रखिए। फिर अपने जल के पर्यायवाची याद कर लीजिए, किसके, जल के, यानी पानी के, पानी के याद कर लीजिए। चलिए पानी के मान लीजिए याद है क्या, जल, फिर ज ल लिख देता हूँ, जल, नीर, ठीक है ना, और वारी, ठीक है, और पय, ठीक है, ये मैंने लिख दिया, देखते रहिएगा। अब क्या करना, जब वर्ड के पीछे जो हमने ये शब्द चारों लिखे हैं, ऐसे और भी है जल के जितने भी उनमें पीछे, अगर आप धी लगा दोगे तो वो समंदर का बन जाएगा, समंदर। धी यानी धारण करना, जल को कौन धारण करता है, समंदर। ज मतलब होता है जन्म लेने वाला। अगर आपने इन शब्द के पीछे जलज, नीरज, वारिज, पयोज ये लगा दिया तो ये बन जाएंगे कमल के। किसके, कमल के। और अगर आपने द, द यानी देने वाला, द देने वाला कौन होता है, बादल। कौन होता है, बादल। तो अगर आपने द लगा जैसे नीरद, तोयद, अम्बुद, वारिद, पयोद, तो वो बन जाएंगे बादल के। तो फिर से समझिएगा, नीरज मतलब नीर में जन्म लेने वाला कमल होता है, जलज जल में जन्म लेने वाला कमल होता है, वारिज वारी यानी पानी होता है, जल होता है, और जन्म लेने वाला कमल है, और पयोद, द मतलब देने वाला, ध मतलब पयोधी होता तो समुद्र का हो जाता, ठीक है ना। ये ट्रिक याद रखिएगा तो कि बहुत ही हेल्प होगी, क्योंकि ये क्वेश्चन ऐसे आपके पेपर में ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है ना। तो ये अपने पयोद जो है ये होगा कमल का, सॉरी कमल का पर्यायवाची नहीं है, क्योंकि ये किसका है, पयोद, द यानी देने वाला, देता कौन है पानी, पयोद, पयोद कौन देता है, बादल, तो ये बादल का हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, नेक्स्ट है अपने उतान शब्द का अर्थ है, तो ये पीठ के बल लेटना, ऑप्शन अ करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। फिर अपने यहाँ से व्याकरण शुरू होती है, ठीक है ना। पेपर पैटर्न बिल्कुल ऐसा ही रहने वाला, हो सकता है इसमें अ ब स जो खंड है उनको परिवर्तित कर दिया जाए, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा, बाकी कोई भी ज़्यादा चेंज इसमें होने वाला नहीं है। जो शब्दांश वाक्य के आरंभ में जुड़कर उसके अर्थ में विशेषता या परिवर्तन उत्पन्न कर देते हैं उन्हें हम उपसर्ग कहते हैं।
आगे लगते हैं उपसर्ग, पीछे लगते हैं प्रत्यय, ठीक है ना, प्रत्यय ये भी ध्यान रखना, ठीक है ना। अगला देखते हैं, विशेषण के प्रकार होते हैं। तो विशेषण के चार प्रकार होते हैं। कितने होते हैं? चार। अगर चार प्रकार पूछ ले कौन कौन से हैं, तो गुणवाचक, परिणामवाचक, संख्यावाचक और संकेतवाचक, ये याद रखना। फिर हमसे पूछा गया है वे प्रत्यय जो धातु अथवा क्रिया के अंत में लगकर नए शब्दों की रचना करते हैं उन्हें उन्हें कहते हैं कृत प्रत्यय। क्या कहते हैं? कृत प्रत्यय। अगला प्रश्न देखते हैं, कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद हैं? देखिए कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद हैं। दो भेद कौन से हैं? सकर्मक और अकर्मक, ठीक है ना, सकर्मक और अकर्मक दो भेद हैं, ठीक है। वाक्य में संज्ञा या सर्वनाम के कारकीय संबंध को प्रकट करने वाले चिन्ह को क्या कहते हैं? तो कारकीय जो संज्ञा और सर्वनाम में संबंध प्रकट करते हैं उनको हम कहते हैं अपने संबंध बोधक। क्या कहते हैं? संबंध, संबंध बोधक, ठीक है ना, क्योंकि ये संबंध बताते हैं उनका कारक के साथ, ठीक है ना। अगला देखते हैं, रचना की दृष्टि से वाक्य में कितने भेद हैं? तो देखिए रचना की दृष्टि से वाक्य क्या हैं? तीन भेद। तीन भेद कौन कौन से हैं? पहला है सरल वाक्य, ठीक है ना, दूसरा है संयुक्त वाक्य, तीसरा है मिश्र वाक्य, ध्यान रखिएगा इनका, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं अपने, जिसमें आपको एक एक मतलब शब्द सीमा है, 20 शब्दों में उत्तर देना है, ठीक है। बड़े छोटे छोटे क्वेश्चन है और बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। अभी कई जिलों में जो पेपर वन उसमें ये सेक्शन बी रख दिया या सी रख दिया है, ठीक है ना, तो ये चलेगा। मतलब सेक्शन ए बी सी में हो सकता है पहले आपको यहाँ पे इसकी जगह ये बाद में दे दे क्वेश्चन, और यहाँ पे आपको पहले पत्र लेखन दे दे या फिर आपको निबंध लेखन दे दे, ठीक है ना। लेकिन पैटर्न सेम ही रहना, तरीका सेम ही रहना है, ठीक है ना। देखिए तो सलीम अली ने अपनी आत्मकथा का नाम क्या रखा? तो सलीम अली ने अपनी आत्मकथा का नाम क्या रखा? The fall of the fall of sparrow. क्या नाम रखा? द फॉल ऑफ स्पैरो. ये इन्होंने उन्नीस सौ पिचासी में लिखी थी, ठीक है ना, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन हमसे पूछा है कि कबीर के अनुसार भगवान का कहाँ पर निवास है? तो कबीर कहते हैं कि भगवान का निवास हर प्राणी के सांसों में है, ठीक है ना, ये कबीर ने बताया है। कवयित्री ललित का घर जाने की चाह, घर जाने की चाह से क्या तात्पर्य है? तो घर जाने की चाह से तात्पर्य है प्रभु से मिलना, ईश्वर से मिलना, ठीक है, ये उनका तात्पर्य है। कवि रसखान पक्षी बनने पर कहाँ रहना चाहते हैं? तो कवि जो है पक्षी बन के यमुना नदी के किनारे जो कदम्ब, किसका वृक्ष है? कदम्ब के वृक्ष की डाल पर रहना चाहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, लेखक ने बाढ़ के पानी को क्या कहकर संबोधित किया है? देखिए बाढ़ का पानी बहुत तेजी से बहता है, ठीक है ना, तो इन्होंने कहा कि ये मृत्यु का तरल दूत है। क्या है? मृत्यु का तरल दूत, तरल दूध है, ठीक है, ऐसा कहा, ठीक है। अगला देखिए, मेघ आए कविता में बूढ़े पीपल की तुलना किससे की गई है? तो बूढ़े पीपल की तुलना की गई है मेघ आए में, बूढ़े पीपल की तुलना की गई है अपने अतिथि, यानी जैसे अपने आते हैं ना कभी कभार जो मेहमान घर पे आते हैं ना, उनसे तुलना की गई है। बच्चे काम पर जा रहे हैं कविता में कवि की क्या पीड़ा है? तो कवि की पीड़ा ये है कि बच्चे काम पे जा रहे हैं, जिस उम्र में उन्हें खेलना और लिखना पढ़ना चाहिए उस उम्र में उन्हें काम पे जाना पड़ रहा है। ये पीड़ा कवि को सता रही है कि ऐसा क्यों किया जा रहा है, ठीक है ना। अगला देखते हैं, अविकारी शब्द से आप क्या समझते हैं? तो जिन शब्दों के रूप से लिंग, वचन या फिर कारक में कोई परिवर्तन नहीं होता उन्हें हम अविकारी शब्द कहते हैं, ठीक है ना, ध्यान रखिए। तो अविकारी शब्द के उदाहरण जैसे हमने लिख दिया अब, कब, क्यों, ठीक है ना, जब, ये वाले शब्द अविकारी होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, आसमान सिर पर उठाना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो आसमान सिर पर उठाना मतलब उत्पात मचाना, ठीक है ना। अगला देखते हैं, मैला आंचल और प्रति परिकथा किस लेखक की रचना है? कवि परिचय अच्छे से याद कर लीजिएगा, उसके लिए आपको वीडियो मिल जाएगा, ठीक है ना। कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा वीडियो कैसा लग रहा है आपको, ठीक है। तो मैला आंचल और प्रति परिकथा किस लेखक की रचना है? तो ये है अपने फणीश्वर नाथ, फणीश्वर नाथ रेणु की, ठीक है ना, ध्यान रखना, फणीश्वर नाथ रेणु की। अगला देखते हैं, दो बैलों की कथा के अनुसार किस जानवर को सबसे अधिक बुद्धिहीन समझा जाता है? तो ये है गधे को, ठीक है ना, गधे को समझा जाता है। फिर अगला है, राहुल सांकृत्यायन का मूल नाम क्या था? तो मूल नाम था उनका केदारनाथ पांडेय, केदारनाथ पांडेय, ठीक है ना। अगला देखते हैं क्वेश्चन खंड ब, यहाँ पे थोड़े से बड़े क्वेश्चन है लेकिन ये भी बहुत आसान है खंड ब। हालांकि ये खंड स होता है अपने बाकी वाले पेपर में, आपके हो सकता है खंड ब आ जाए स आ जाए, उसकी चिंता नहीं करनी, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बस, उनको इनको अच्छे से आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो पहला प्रश्न क्या है कि चौथा प्रश्न है अपने, ये तीन तीन नंबर के सवाल है। माटी वाली कहानी में किस समस्या को उकेरा गया है? तो इसमें जो मेन समस्या है वो कौन सी समस्या जिसको यहाँ पे उकेरा गया है? तो देखिए माटी वाली जो कविता है इसके अंदर जो पलायन की समस्या है उसको उकेरा गया। कवि विशेष तौर से ये कहना चाहते हैं कि इसमें जो पुनर्विस्थापन और विस्थापन हो रहा है इसकी समस्या से प्रशासन भी अव्यवस्था में लगा हुआ है, मतलब प्रशासन भी व्यवस्था नहीं कर पा रहा है और आर्थिक व्यवस्था है जिसके कारण समस्याएं सबको हो रही है, ठीक है। अगला है, लेखक शमशेर सिंह बहादुर को अंग्रेजी में कविता लिखने का अफसोस क्यों?
रहा होगा, तो उनको रहने का कारण अंग्रेजी में लिख दी, तो ये अंग्रेजी में लिखने के कारण हर किसी के समझ में नहीं आई, समझ में नहीं आने की वजह से इनको बुरा लगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखते हैं, उनकी आंखें शंकर को झेंपती सी आंखों से मिल जाती हैं, इससे उमा पर क्या असर पड़ा, ठीक है ना। तो इससे उमा पर क्या असर पड़ा, इससे उमा पर ये असर पड़ा कि इसका आंसर कंफर्म नहीं है, ठीक है ना। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि इसका आंसर क्या हो सकता है, ठीक है ना। ये पोइम नहीं पड़ी हुई है। अगला देखते हैं, बाढ़ को बढ़ता देखकर पटना वासियों की क्या प्रतिक्रिया थी, ठीक है ना। ये सारे क्वेश्चन अब आप खुद ही करेंगे यहाँ से, ठीक है ना। ये इतनी ज़्यादा कोई मुश्किल वाले हैं नहीं, ठीक है ना। यमराज की दिशा, ये क्वेश्चन एक बार वीडियो पॉज करके पढ़ जरूर लीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो आपके बार बार रिपीट हो रहे हैं, इनको ज़रूर से पढ़ लीजिएगा, ठीक है ना। अगले हैं अपने वाक्य में कितने भेद होते हैं, मतलब वाक्य किसे कहते हैं, तो ये तो सिंपल सा सवाल है कि शब्दों का ऐसा सार्थक समूह जिसका कोई मतलब होता है उसे वाक्य कहते हैं, ठीक है ना। और वाक्य के भेद पूछे हैं तो वाक्य के भेद होते हैं सात, ठीक है। अगर ये भी पूछ ले कि कौन कौन से हैं तो आप बता सकते हैं कि विधानवाचक होता है, निषेधवाचक होता है, प्रश्नवाचक होता है, और अपने क्या होते हैं विस्मयादिबोधक होते हैं, आज्ञार्थक वाक्य होते हैं, और इच्छार्थक वाक्य होते हैं, संदेश संदेहवाचक, ठीक है ना, संदेहवाचक। इस प्रकार इनका उत्तर आप लिख सकते हैं, ठीक है ना। फिर अपने आगे और प्रश्न दिए हुए हैं चार चार नंबर के, ये सवाल भी आपको करने हैं, लेकिन इसमें ये सवाल ध्यान रखिएगा जो बार बार रिपीट होता है, ठीक है ना। इस सवाल को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इसका आंसर ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि ये आपको पेपर में ज़रूर देखने को मिलेगा, ठीक है ना। ये आपके लिए एक प्रयास किया जा रहा है ताकि आप पेपर को अच्छा और बेहतरीन कर सकें। जिन क्वेश्चंस के आंसर मालूम थे उनके बता दिए गए हैं, बाकी आपको खुद को ढूंढने हैं, ठीक है ना। बस आपको पेपर पैटर्न लग जाए पता। और ये क्वेश्चन क्योंकि इंपॉर्टेंट है, बार बार आ रहे हैं, क्योंकि ये जिस ज़िले का पेपर है उस ज़िले के अलावा जितने भी ज़िले हैं जिसमें हिंदी पेपर होना है उनको ये पढ़ना है, क्योंकि वहाँ पे यही सवाल मिलेंगे आपको। फिर आपको आगे जो प्रश्न पूछेंगे उसके अंदर आपको बोला है कि स्वयं का बाबा प्रीतमगिरी उच्च माध्यमिक विद्यालय मरे मरेना का छात्र सुजल मानते हुए प्रधान अध्यापक को पत्र लिख रहा है, जिसमें हिंदी अध्यापक की कमी के कारण नियमित शिक्षण कार्य न होने का जो निवेदन है वो करना है, ठीक है ना। तो ये सिंपल सा एक आपको प्रार्थना पत्र लिखना है, ठीक है। और दूसरा है जो इसमें भी एक प्रार्थना पत्र है, जो बधाई पत्र है, प्रतियोगिता में रजत पत्र रजत पदक जीतने की खुशी में भेजना है, अपने स्वयं को मानते हुए अपने मित्र को भेजना है, ठीक है ना। फिर एक निबंध लिखना है आपको, जो कि 200 शब्दों में निबंध की सीमा है, छः नंबर का आता है। इन चारों में शुरुआत किससे करेंगे, शुरुआत हमेशा आप किससे, प्रस्तावना से, प्रस्तावना, ठीक है। और फिर जैसे भी कोई भी टॉपिक ले लिया, प्रस्तावना में उसके बारे में लिखेंगे, लास्ट में उपसंहार, उपसंहार लास्ट वाला पॉइंट है। अब इसके बीच में आप पॉइंट बना के इसके बारे में लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आपको तैयारी करनी है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, ठीक है ना। और ऐसे पेपर चाहिए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, और जैसे ही आपका पेपर होता है तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे भेजना ताकि उसका भी वीडियो सोल्यूशन बनाया जा सके, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक बेहतरीन ढंग से तैयारी करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।